गोचर में ग्रह अपनी निश्चित गति से लगातार आगे बढ़ते हुए प्रतिदिन नए नए योग व संबंध स्थापित करते हैं। जब भी गोचर में ग्रह कोई शुभ योग बनाते हैं तो ऐसे में संपूर्ण विश्व में शुभता का प्रसार होता है। हर व्यक्ति के मन में हर्ष और उल्लास की उमंग जागती है। वहीं जब भी गोचर में ग्रह कोई पाप संबंध बनाते हैं, कोई दुर्योग बनाते हैं, तो ऐसे में संपूर्ण विश्व में अराजकता, महामारी, विध्वंसकारी घटनाएं होती हैं, आतंकवादी गतिविधियां बढ़ती हैं, संपूर्ण विश्व में आक्रोश आता है, देशों के बीच में युद्ध जैसी स्थिति उत्पन्न होती है, वह प्रकृति अपनी विनाश लीला दिखाती है। आप देखेंगे जब भी कहीं कोई बड़ी प्राकृतिक घटना होती है तब गोचर में कोई ना कोई दुर्योग, कोई ना कोई पाप संबंध पाया ही जाता है। गोचर में बनने वाले योगों का विश्लेषण करके हम भविष्य में होने वाली घटनाओं का काफी हद तक सटीकता के साथ अंदाजा लगा सकते हैं। आने वाली 6 फरवरी को गोचर में एक ऐसा ही परिवर्तन होने वाला है जो कि शुभता और अशुभता दोनों का प्रसार करेगा। आने वाली 6 फरवरी को मंगल, जो कि शक्ति के परिचायक हैं, जो कि आर्मी व पुलिस को शो करते हैं, जो कि गुस्से के कारक हैं, जो अहंकार को दिखाते हैं, वे अपनी उच्च राशि मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं। अब मंगल जब उच्च राशि में आएंगे तो सीधी सी बात है, शक्ति को बल मिलेगा। जो लोग शक्ति संपन्न हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव लोग हैं, जो लोग हथियार रखते हैं, उनकी शक्ति में कहीं ना कहीं बढ़ोतरी होगी। देशों की सैन्य शक्ति में बढ़ोतरी होगी। अब क्योंकि मंगल अहंकार के और गुस्से के कारक ग्रह हैं, हथियार को दिखाते हैं, तो इसलिए मंगल संपूर्ण विश्व में हर व्यक्ति के मन में कहीं ना कहीं आक्रोश और गुस्सा भी पैदा करेंगे। अब मंगल क्योंकि आक्रोश और गुस्सा पैदा करेंगे, इसलिए मंगल उच्च के होकर भी कहीं ना कहीं संपूर्ण विश्व के लिए एक खतरे की घंटी बजा देंगे। क्योंकि अगर हर व्यक्ति आक्रोश में होगा, गुस्से में होगा, तो सीधी सी बात है यह दुनिया चलनी भारी हो जाएगी। जिस व्यक्ति की जेब में एक बंदूक है और वह गुस्से में आकर फायर कर देगा तो सामने वाला तो मरेगा ही मरेगा और चलाने वाला भी कहीं ना कहीं पीड़ित होगा ही होगा, क्योंकि उसको भी पुलिस पकड़ कर ले आएगी। यानी कि सृष्टि का संतुलन बिगाड़ने के लिए मंगल अपने आप में अकेले सक्षम है। खैर, मंगल की यह उच्च स्थिति अकेले भविष्य में होने वाली किसी घटना के लिए जिम्मेदार नहीं होती। हमें ओवरऑल गोचर में बनने वाले योगों को देखना होता है। आप देखेंगे मंगल मकर राशि में प्रवेश करेंगे शनि वर्तमान में कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, राहु मीन राशि में गोचर कर रहे हैं और शुभता के कारक ग्रह गुरु इस समय मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। अपनी पिछली एक वीडियो में भी मैंने आपसे कहा था कि गुरु मेष राशि में आकर गोचर में सभी ग्रहों से एक कनेक्शन काट लेंगे, क्योंकि आप देखेंगे राहु मीन राशि में है, केतु कन्या राशि में है। मीन और कन्या के बीच में सभी ग्रह इस समय विराजमान हैं और गुरु जो कि शुभता के कारक ग्रह हैं वो इस राहु केतु एक्सिस से पूरी तरह से बाहर हैं। तो ऐसे में गुरु जो शुभता के कारक ग्रह हैं, जो ईश्वर के वरदान के कारक ग्रह हैं, वो किसी भी ग्रह को अपनी ब्लेसिंग्स पूरी तरह से दे ही नहीं पा रहे। तो ऐसे में राहु जो कि विध्वंस पाप शक्तियों का कारक ग्रह है, वह पूरी तरह से शनि को अपने कंट्रोल में ले रहा है। शनि कौन है? शनि अर्थव्यवस्था है, शनि लेबर क्लास है, शनि कृषक वर्ग है। तो ऐसे में कृषक वर्ग, अर्थव्यवस्था और लेबर क्लास कहीं ना कहीं पाप प्रभाव में है। अकेला राहु शनि को पीड़ित नहीं कर रहा, बल्कि आप देखेंगे मंगल मकर राशि में है, राहु मीन राशि में है। बीच में कौन है? बीच में है शनि, जो अर्थव्यवस्था है, जो लेबर है, जो कृषक है, जो दलित वर्ग है, वो भी शनि के कंट्रोल में आता है। तो ऐसे में आप देखेंगे जो शनि है वो मंगल और राहु के बीच में पूरी तरह से फंस गया है। एक तरफ पुलिस है और एक तरफ बुराई है। तो ऐसे में संभावना है कि मंगल मकर राशि में आने के बाद पूरे विश्व में एक बार फिर से अराजकता अपने पांव पसार सकती है। आप देखेंगे पूरे विश्व में कृषक वर्ग, लेबर वर्ग कहीं ना कहीं राजसत्ता के विरुद्ध एक बार फिर से विद्रोह की स्थिति में होगा। आप देखेंगे अगले तीन से चार महीने, फरवरी से लेकर मई जून तक का समय बहुत ही बड़े आंदोलन को कहीं ना कहीं जन्म दे सकता है। एक बार फिर से आप देखेंगे कि इंडस्ट्रीज में हड़ताल जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि क्योंकि शनि इंडस्ट्री को भी शो करता है, वर्क प्लेस को भी शो करता है। तो कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि बहुत सारे वर्क प्लेसेस पर कहीं ना कहीं लेबर की वजह से, काम करने वाले लोगों की वजह से, एम्प्लॉयज की वजह से कुछ ना कुछ इश्यूज उत्पन्न होंगे। और क्योंकि शनि अर्थव्यवस्था का कारक ग्रह है, इसलिए आप देखेंगे आने वाले तीन से चार महीने में मार्केट में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन रहेगा। मार्केट कभी बहुत ऊपर जाएगा, कभी बहुत नीचे जाएगा। मेटल्स में एक बार फिर से तेजी देखी जा सकती है। ऑयल सेक्टर में एक बार फिर से तेजी देखी जा सकती है। और साथ ही साथ अगले तीन से चार महीने में एक बार फिर से किसी प्राकृतिक आपदा का योग बनता है। जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं उन लोगों को अगले तीन से चार महीने बहुत ही सोच समझकर इन्वेस्ट करने की जरूरत है, क्योंकि मार्केट कब ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा यह कोई भी कैंडल बहुत अच्छे से प्रिडिक्ट नहीं कर पाएगी, क्योंकि मार्केट चलता है इंडस्ट्री पर, लेबर पर, पूंजीपतियों के सोचने समझने की क्षमता पर। तो ऐसे में शनि क्योंकि पूरी तरह से पापकर्तरी योग में फंस गए हैं, तो वो कहीं ना कहीं पूरी अर्थव्यवस्था को ऊपर नीचे करने की स्थिति में होंगे। मंगल में मकर राशि के बाद कुंभ राशि में जाएंगे, कुंभ के बाद जाएंगे मीन राशि में। तो यहां पर यह कह सकते हैं कि मंगल का यह पूरा का पूरा गोचर बहुत ही शुभ समय पूरी दुनिया के लिए नहीं कह सकते। इस समय देशों के बीच में भी आप देखेंगे कहीं ना कहीं युद्ध जैसी स्थितियां उत्पन्न होंगी। देशों के बीच में बॉर्डर पर विवाद होंगे और आगजनी जैसी स्थितियां देशों के अंदर सरकार और आम जनता के बीच बढ़ते मतभेद के कारण होंगी। तो होपफुली आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो जुड़ रहेगा Astro-Sutra के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।